हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और क्लास ट्वेल्थ मैथ्स का एग्जाम जो paper pre board exam paper यहाँ पर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। अब इस पेपर से आपको बहुत सारे फ़ायदे हैं। क्या क्या फ़ायदे हैं? सबसे पहली बात तो ये है कि इस पेपर में जो जो क्वेश्चन आए हैं, समझ लीजिएगा कि एमपी बोर्ड में जो भी पेपर होने वाला है एनुअल एग्जाम, उसी चैप्टर से क्वेश्चन आएंगे। साथ में ये भी पता चलेगा किस टाइप का क्वेश्चन आएगा और कितने नंबर के क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक देखना। जो पहला क्वेश्चन है वो ऑब्जेक्टिव टाइप का है। यहाँ पर देख सकते हैं, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला क्वेश्चन आपका पहला चैप्टर से है, एक है कि आच्छादक बहुपद, ये सब चीज़ें जो पढ़ाई गई है। हालांकि मैंने सारी वीडियो अपलोड की हैं, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। जो बचे हुए चैप्टर हैं उनको जल्दी अपलोड कर दिए जाएंगे जब ताकि आप लोगों की पढ़ाई अच्छे से हो सके। इसके बाद ये देख सकते हैं कितने ऑब्जेक्टिव हैं, दो, पहला नंबर और यहाँ पर पहला, दूसरा, तीसरा, तीन नंबर के ऑब्जेक्टिव तो चैप्टर फर्स्ट से आया है। इसके बाद चैप्टर सेकंड से भी आया, देख सकते हैं तीन नंबर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पे आप बी से क्वेश्चन आ गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पहला क्वेश्चन है कितने नंबर का है, दस नंबर का। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दस नंबर क्वेश्चन है, कितने नंबर का, दस नंबर का। ओके, चलिए तो आगे देखते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर आपका सेकेंड। तो यहाँ पर देख सकते हैं दस नंबर का टोटल, यहाँ मतलब एक से चार तक के बीच का ऑब्जेक्टिव आया था। यहाँ पर आपको अवकलन से देखने को मिलेगा, अवकलन समाकलन से, ये देख सकते हैं यहाँ अवकलन समाकलन से टोटल ऑब्जेक्टिव है। और यहाँ पर आप सन्निकट मान भी आप देखिए पूछा गया था। तो इस प्रकार से प्यारे भाइयों क्वेश्चन आते हैं और आप लोग देख भी सकते हैं कि क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे और कौन-कौन से चैप्टर के नहीं आएंगे वो आप लोगों को ब्लूप्रिंट में मैंने बता दिया था और जो सिलेबस आया था उसमें भी बता दिया था। तो यहाँ पर अब देखिए अवकलन समाकलन, अब देखिए ये जो क्वेश्चन है थर्ड नंबर सत्य असत्य, ये सभी के सभी अवकलन समाकलन और ये रैखिक प्रोग्रामन से है। अच्छा, रैखिक प्रोग्रामन तो वैसे भी ऑलरेडी आएगा। अब देखिए सदिश अदिश के एक भी ऑब्जेक्टिव आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं, मतलब सदिश अदिश चैप्टर जो है हट चुका है। और ये भैया विगत कई वर्षों से ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। ये तो बिल्कुल यार हंड्रेड परसेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अब भले चाहे ना पूछे इस साल, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई वर्ष पूछा गया है। जरूरी नहीं कि यही क्वेश्चन रहे, इनके जगह दूसरे फार्मूले आ जाते हैं, लेकिन ये फार्मूले डायरेक्ट आपको मिलाने को आता है, तो आप लोग इसे तैयार कर लें। देखिए रैखिक प्रोग्रामन पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फाइव जो आपका रैखिक प्रोग्रामन से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव में आप देख सकते हैं प्रत्येक में एक शब्द है, तो यहाँ पर एक एक अंक के ही हैं और प्रायिकता भी है स्टूडेंट, प्रायिकता हटा नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में है, चार प्रश्नों को हल करना है किन्हीं छह प्रश्नों में, देख सकते हैं छोटे छोटे हैं और यहाँ पर आपको तीन नंबर के प्रत्येक क्वेश्चन, अब ये दो लाइन में आ जाएगा, दो तीन लाइन में है ना, सीधे तिर्यक मल्टीप्लाई करो, एक्स बराबर मान निकालो, फिर भी ये तीन नंबर का है, मतलब टोटल बारह नंबर का स्टूडेंट, तो तीन तीन नंबर के क्वेश्चन है और कितने करना क्वेश्चन, चार करना, इसलिए तीन तीन नंबर। आगे भी कितने हैं, तीन तीन अंक के हैं।
यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है इन क्वेश्चनों का और आप लोगों को इन क्वेश्चनों को हल करना है, जैसे इसको टी मानोगे तो हट जाएगा, ये आपका स्टूडेंट इसको ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में सेट करोगे, है ना। वर्तमान ह्रास मान निकालना, संतत की जांच करना है सबसे अच्छा। संतत तो आता ही है, संतत से क्वेश्चन हमेशा आता है, ध्यान रखिएगा। आज भी बताता हूँ और हमेशा बताता हूँ संतत से क्वेश्चन आते हैं। प्रश्न क्रमांक आप देखें यहाँ पर लिमिट से हल करना है, यहाँ पे निश्चित समाकलन का फार्मूला लग जाएगा और यहाँ पर प्रायिकता निकालना ही है वामन ताश की पत्ती में से, और आपको प्रायिकता निकालना है। तो यहाँ पर भी तीन तीन नंबर के बहुत सारे क्वेश्चन तीन तीन अंक के हैं। यहाँ पर चार क्वेश्चन, यहाँ पे तीन और तीन, ये टोटल कितने हो गए, दस क्वेश्चन तो तीन तीन अंक के मिल रहे हैं। आगे देखिए फिर से यहाँ पे निम्नलिखित पाँच में से तीन प्रश्न, यानी चार चार नंबर के पांच प्रश्नों में से तीन प्रश्न करना है आपको। कितने प्रश्न करना है, तीन प्रश्न करना है और एक प्रश्न जो चार नंबर का। यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिक्स से आप भी उसे पूछा है और यहाँ पर चैप्टर फर्स्ट से तुल्यता मतलब एक प्रकार से स्वतुल्य और सम्मित संक्रमक सिद्ध करेंगे तो तुल्यता संबंध आएगा। तो ये तुल्यता संबंध के लिए क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलिए ऐसे क्वेश्चन और तुल्यता से क्वेश्चन आता है, मैं अभी भी कह रहा हूँ तुल्यता संबंध से क्वेश्चन आता है। आपके पाँच नंबर अभी से चार नंबर क्लियर हो गया, तो पाँच नंबर का तो आना नहीं है, चार नंबर क्वेश्चन आता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन में देखें आप, यहाँ पर देख सकते हैं संतत से पुनः पुनः क्वेश्चन आ गए, मतलब संतत से दो क्वेश्चन बनेंगे, ध्यान रखिएगा, एक तो तीन नंबर और एक चार नंबर का। अब दो क्वेश्चन बनेंगे संतत से, आप लोग तैयार करके रखना, क्योंकि प्यारे भाई क्वेश्चन इसलिए दे के रखेगा, भले चाहे पहले एक ही रहता था कि इस चैप्टर से एक ही क्वेश्चन आएगा, लेकिन अब क्या है अथवा में दिया रहता है, तो आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉफिट भी हो सकता है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देखिए वृत्त का क्षेत्रफल, ये ये दोनों क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, अभी बता रहा हूँ और आप लोग अच्छे से तैयार कर लें। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, और ये लास्ट ही क्वेश्चन है तो इसको भी देख लीजिए, आपको व्यापक हल करना है। तो यहाँ पर जो पेपर आया स्टूडेंट वो पूरा सदिश अदिश वाला समतल रेखा रेखा समतल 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 रेखा रेखा, यहाँ पे जो क्वेश्चन बनते थे इनका पूरा हटा दिया गया है, तो आप लोग उसको पढ़ने की जरूरत नहीं, आप लोग उसे मत पढ़ना, ठीक है। जो भी आपके सिलेबस में आने वाला उसको पढ़ाई कर लेना, तो स्क्रीनशॉट ले लेना सभी क्वेश्चनों का। चलिए स्टूडेंट मिलते हैं अगले वीडियो में, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, साथ ही डिस्क्रिप्शन पे इसका लिंक रहेगा, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए जय हिंद, वंदे मातरम।